तो दोस्तो आज की वीडियो होने वाली है best double door refrigerator in 2024 जो आपको 25,000 रुपे की रेंज में आने वाले हैं दोस्तो 25,000 की रेंज में और डबल डोर रेफरेटर, रेफरेटर की रेंज में आपको इतले सारे ब्रैंड जेटने मिल दाएंगे और बहुत सारे लोग मुझे हमेशा जब भी मैं टॉप 5 वीडियो बनाता हूँ, तब वो कोई अपना एक नया ब्रैंड लेके आते हैं, कमें कैटेगरी में बड़ा होने वाला है, और मैं उनके सारे ब्रैंड को आपके साम में कमपार करने वाला हूँ, मैं गरेंटी के साथ बोल सकता हूँ, कि यूटूब पे आपको इस तरीके की एक डीटेल कमपारेजन वीडियो कहीं भी देखने नहीं मिलने वाली, और मैं जने भी अभी रेफरेटर्स को मैंने जब यूट कमपारेजन वीडियो बनाई और मैं डीटेल लिए उनको एनलाइस कर रहा था, तो मैंने एक चीज नोटीस करी हर एक रेफरेटर और बहुत सारे मॉडल्स में क्या हो रहा है, कि बहुत सारे मॉडल्स अपनी कैपैसिटी रहा हुँ मेंचन कर रहा है, जहाँ पर वो लोग ग्रॉस कैपैसिटी का नाम लेके उसकी जो औरिजनल कैपैसिटी उसको हाइट करते है, तो वो मैंने यहाँ पर अपने लिफ डाउन करा हुआ है, डेफिनिटली आप यह ओनलाइन ले रहे हो तो यह चीज़े तो आपको स साथ आने वाले हैं, एक non-inverter compressor वाला refrigerator भी बताऊँगा, क्योंकि मेरे को लागी हो बताने लाएक है, that's the reason मैंने उसको include करा हुआ है, एक चीज़ और दोस्तो, storage एक important factor होता है, और capacity आपको कितनी चाहिए, वो आपको अंदाजा लगाना है, कि आपके घर में कितने लोग है, size start तो बहुत सारे मिल जाते हैं, मैं हमेशा से बताया हूँ और बहुत सारे लोग बताते भी है, मैं यहाँ पर फिर भी बता दूँगा, बट वो आपकी उपर है, आपको कितना ज़्यादा सामान लगने वाला है, कितना ज़्यादा आपको freezer की जरूवत है, और कितना ज़् खुद लगाईए, कि कितना ज़्यादा capacity आपको चाहिए, दोस्तो, आजकल सारे models की design में आपको stainless steel और color option एक बहुत बड़ा plus point हो जाता है, जहाँ पर आपके rooms के interior के हिसाब से वो एक्दम completely fit होना चाहिए, तो वो आपके लिए मैंने यहाँ पर वो सारा easy बना दिया है, और अपनी description में डाल देता हूँ, और अगर आप वहाँ से कुछ भी चीज़ खरीदते हो, आपका 1 रूपया भी कम हुए बिना यह channel की बहुत ज़्यादा help हो जाती है, और मैं आपके लिए ऐसे true view video बनाते रहता हूँ, तो दोस्तो, मेरे नामे आमेर, welcome back to my channel, let's begin, तो दोस्तो का 265 लिटर का 2 star referator एक है और 245 लिटर का 2 star referator है, 265 लिटर वाला 27,990 मतलब लगब 28,000 रुपय का मिल रहा है, वहीं आपको 243 लिटर वाला referator 2990 मतलब 23,000 रुपय का मिल रहा है, point to be noted यह एक non inverter referator है, जैसे मैंने पहले बोला कि non inverter referator यहां बताने वाला, non inverter referator है, दोनों के अंदर अपने को जो freezer की capacity है, वो 64 लिटर की मिल जाती है, बट वहीं आपको 265 लिटर वाले में 201 लिटर की आपको referator fresh food capacity देखने मिल दाएगी, वहीं आपको 243 लिटर वाले में 179 लिटर पर fresh food capacity देखने मिल दाएगी, दोनों referator 2 star energy star rating के साथ आती है, इन लोग ने अपना unit rate power consumption mention नहीं करा हुआ है, क्योंकि ये non inverter है, तो मेरे इसाब से वहीं रहेगा, ये 250 से 230 की range में रहने वाला है, अगर मैं बात करूं storage option की, तो यहाँ पर आपको 3 shelf देखने मिल जाती है, एक dairy zone देखने मिल जाता है, vegetable crisper आपको देखने मिल जाएगी, जहाँ पर आप vegetable store कर सकते हो, दो bottle की racks देखने मिल लाती है, दो normal racks है, और एक egg tray है, दोनों के अंदर सेम है, point to be, यहाँ पर और एक चीज़ बताना चाहूंगा, कि जो ये मैंने freezer की storage compartment की बात नहीं करी, वहाँ पर आपको एक shelf और दो racks वो मिलती है, bottle की storage के हिसाब से, मैं image दाल रहा हूँ, तो आपक same features है, सारे के सारे, जैसे की बोलू के extra width, मतलब इन लोग ने compartment के बाजू में जो width दी है, वो ज्यादा extra दी गई है, crisper इसका जो vegetable crisper है, वो काफी जादा बड़ा दिया गया है, bottle bins अच्छी खासी बड़ी है, surround cool वाले features इसके अंदर देखने मिल जाता है, मतलब इसके अंद quadra crisper cover दिया गया है, जो इसके vegetable tray के उपर देखने मिल जाता है, दोनो referators आपको stabilizer free मिल जाएंगे, और auto connect हो जाएंगे इसके inverter के साथ, ये features जोनों के अंदर देखने मिल जाता है, और बात करें अगर warranty की तो IFV दोनो referator पर आपको एक साल की प्रड़क्यों पर warranty देता है, औ मेरे हिसाब से दोनो अच्छे model है, बट अगर मेर से पूछोगे, तो मैं थोड़ा सा IFV 243L की तरफ lean होता, क्योंकि वो 23,000 रुपे का मिल रहा है, अगर non inverter लेना है, तब ही, परना और model है, आगे बताने के लिए, बट स्टिल, link is in description, तो दोस्तों आप बात करते हैं, one of your favorite brand whirlpool के बारे में, जो जिसके अभी फिलाल market के अंदर 4-5 model भिक रहे हैं, और मैं इसको थोड़ा detail comparison करने के लिए, मैं थोड़ा एक-एक model को अच्छे से compare करने वाला हूँ, तो यहाँ पर इनके 4 अलग type के model है, पहले उनको समझा देता हूँ, एक whirlpool का 235L का model है, जिसमें आप 22 जिसको लिखा हुआ है, पैट वो 265L ही है, 2 star, यह दो model और देखने मिल जाते हैं, इसके अंदर यह model इस तरीके से भी गलाए है, कि इसके अंदर आपको color option देखने मिल जाता है, pixel black और crystal black इस तरीके से, और एक है whirlpool का triple door refrigerator model जिसके अंदर आपको 240L की capacity देखने मिल जाते है तो पहले बात करते हैं, whirlpool की 235L की जिसमें 2 star और 3 star देखने मिल जाता है, तो यह जो model है, यह same German steel से बना हुआ है, और काफी जाधा aspect लगता है look के अंदर, इसके अंदर आपको freezer की 52L की capacity दी गई है, वहीं आपको refrigerator की fresh food capacity 183L की दी गई है, 183L की दी गई है, अगर annual power consumption की ब 35 unit year per year consume करता है, जो कि बहुत जाशानदार है, अगर मैं storage option की बात करूँ, क्योंकि दोनो same ही model है, बस star rating का फरक है, तो 4 racks देखने मिल जाएंगे, चार shelf देखने मिल जाएंगे, और इसके अंदर आपको एक UI आपको inside refrigerator देखने मिल जाता है, detailed display जिसे आप cooling control कर पाएंगे, औ आपको freezer के अंदर एक rack और एक shelf extra देखने मिल जाती है, दोनों refrigerator के अंदर, अगर कुछ additional features की बात करूँ ये refrigerator में आपको, तो आपको इसके अंदर coldest freezer देखने मिल जाएगा, जहां पर इसको आप minus 24 degree Celsius पर cover कर पाएंगे, anti-order action देखने मिल जाता है, साथी साथ extensive ripping से बचाता है, या आपको vegetables और fruits को भी, जो कि में को बहुत साथ शांदर लगा, और अगर आपको eyes बनानी है, तो इसके अंदर आप quick eyes बना सकते हो, 85 minutes के अंदर, जो कि मेरे कहल से, ये एक थोड़ा सा गिमी की चीज़ लिखी वी है, बट वो जो सारे refresh rate देते, फिर भी मैंने बता दिया है specification wise आपको confusion ना हो, और वहीं बात करूँ warranty, तो बात करें warranty, एक साल की product के ओपर warranty और दस साल की compressor की warranty, ये दोनों model के ओपर देखने मिल जाते हैं, अब बात करते हैं, अपने जो color वाले option जिसमें crystal black दिया गया है, और एक में pixel black दिया हुआ है, तो भाई, दोनों referator जैसे मैंने तो इस पज़े से मैं आपको समझा रहा हूँ, आपने को दोनों के अंदर 184 liter की refrigerator fresh food capacity देखने मिल जाती है, और जो बात करें freezer की, तो उसके अंदर आपको 75 liter की capacity देखने मिल लेगी, दोनों के अंदर 292 वाले में confusion मत हो ना, इसलिए मैं आपको यहाँ पर clearly बता रहा हूँ, अगर मैं बात करूँ, जो pixel black वाला जो model भी करा है, वो 2 star है, और वो consume करता है 259 unit per year, और वहीं आपको जो crystal black वाला model है, वो consume करता है 253 unit per year, इस तरीके से, दोनों के अंदर same, आपको compartment storage देखने मिल दाते हैं, number of rack 4 है, shelf 3 है, bottle storage का option देखने मिल दाते हैं, freezer के अंदर कुछ compartment है मैं image के तुरू आपको बताने ही कोशिच कर रहा हूँ, देख सकते हैं, donor refrigerator stabilizer free है, 6 cents आपको इसके अंदर deep freezer technology देखने मिल जाती है, जो बहुत अच्छी से काम करती है, जल्ली cooling में help करती है, साथी साथ micro block technology देखने मिल जाएगी, fresh flow air tower दिया गया है, honeycomb, moisture control system, यह मतलों जाओ, end of the day वो सारी चीज़े एक ही है, quarantine, same, एक साल की product के उपर दोनों के उपर मिल जाएगी, और दस साल की compressor के उपर मिल जाएगी, तो हम लोगों ने pixel और crystal वाला black वाला model भी यहाँ पर cover कर लिया, अब बात करते हैं, इसका चौता model जो है whirlpool बेच रहा है, वो है triple door refrigerator का model, जो आपको मिलेगा 25,700 रुपेगा, अगर पहली बात मैंने अगर आपको pixel वाले model में बता है, तो वो दोनों model आपको 25,000 रुपे में ही मिलते है, triple door वाला model जो है, वो भी आपको 25,700 में मिल रहा है, अगर मैं बात करूँ, यह alpha steel, मतलब इसका steel वाला finish दी गया गया है, जो बहुत जादा aesthetic लगता है, अगर आपको इस टील फ्रेम वाला model चाहिए, अगर इसमें freezer की capacity बोलो, तो 64 लिटर की दी गई है, वहीं आपको refrigerator fresh food capacity 176 लिटर की दी गई है, अगर मैं power unit consumption के बात कुर तो 200 unit consume करता है, क्योंकि इसके अदर triple door है, तो refrigerator मिलता ही है, freezer भी दिया गया मतलब चाहिए नहीं तो खोलोगे नहीं, खोलोगे नहीं तो power consumption का इतना ज़्यादा problem नहीं होएगा, वहीं storage के अगर बात करो तो storage option बहुत ज़्यादा बढ़िया देखने मिल दाते है, triple door के अंदर, 4 racks, 4 shelf देखने मिल दाएंगे, bottle storage का option देखने मिल दाएंगा, वहीं आप आपको freezer के अंदर भी एक rack और एक shelf देखने मिल दाएंगा, जो बहुत जाए शानदार है, refrigerator stabilizer free है, अगर मैं बात करूँ कुछ additional feature की तो जिसको मतलब fancy words में लोग बोलते है, वहीं zeolight technology, end of the day, वो सारी चीज़े वही है, cooling एक दम अच्छे से करता है, वहीं monster retention technology देखने मिल जहाँ पर आपको मैंने एक dairy compartment बोल रहा हूं, हर एक refrigerator में होता है, जहाँ पर moisture retain करता है, वहीं आपर fruit crisp पर दिया गया है, vegetable एक अलग से देखने मिल जाता है, और daily zone करके एक दिया जाया है, जहाँ पर आप 32 लीटर तक की storage कर सकते हो, vegetable को, last storage है, air booster दिया गया है, और energy efficient, end of the day यह features थोटे से gimmick है, but end of the day सारे रिफिटर सेम सी है, वल्कूल के अंदर, बात करें, एक साल की warranty देता है, product के ओपर, दस सल की compressor के ओपर, तो यह चारों model को मैंने यहाँ पर detail ही explain कर दिया है, अगर मेरे हिसाब से यहाँ पर worth for buying जो चीज रहने वाली है, वो है वल्कूल का 235 brand के तरफ से आने वाले model, तो यहाँ पर गोद्रेज के दो models market में अच्छी तरीकी से बिकर है, और one of the best selling models है, एक है गोद्रेज का 244 लिटर का 3 star model, stainless steel model है, दूसरा है गोद्रेज का 234 लिटर का 2 star model, जो 3 star model है, वो 23,990 मतलब 24,000 रुपे का बिकरा है, वहीं आपको जो 2 star model ह वो 22,000 रुपे का मिल रहा है, दोस्तो एक चीज मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा, कि जितने भी रिफ्रेटर हो, लोके उपर मैंने कुछ coupon codes भी देखे थे, जब भी मैं इनकी बहुत सारी technical analysis कर रहा था, तो coupon code है, तो उसको लगा लो, मेरे हिसाब से उसमें कोई भ जर्वद नहीं होती, तो coupon code से आपका direct price में deduction हो जाता है, मैं card offer include ही नहीं कर रहा हूं, और card offer को deduct ही नहीं कर रहा हूं, ये भी एक चीज बता दूँ, अब ही मैं बात करूँ, अगर 3 star वाले model जो 244 लिटर की capacity के साथ आता है, उसके अंदर आपको freezer में 50 लिटर की capacity देखने म मिल जाती है, freezer की, वहीं आपको refrigerator fresh food capacity जो 3 star वाला model है, उसके अंदर 194 लिटर की दी गई है, वहीं आपको जो 234 लिटर का 2 star model है, उसके अंदर 169 लिटर की दी गई है, तो आप अपने capacity का judgment खुड लगाईए, कि कितना चाहिए, freezer के लिए जाधा चाहिए, या freezer के लिए, fridge के जाधा चाहिए, अगर मैं storage option की बात करो, तो 3 stuff and glass shelf देखने मिल जाएंगी, 2 bottle की racks देखने मिल जाएंगी, एक प्रेक देखने मिल जाएंगी, दोनों के अंदर same है, और रही बात freezer के अंदर भी आपको एक rack और एक shelf अच्छटा देखने मिल जाती है, दोनों refrigerator के अंदर, एक तरिकी से होती है, farm freshener up to 30 day लिखा हुआ है, 3 star वाले model में और 24 day लिखा हुआ है, अपना 2 star वाले model में, end of the day पता नहीं क्यों, ambient weather sensing technology दी गई है, और दोनों के अंदर आपको inverter compressor दिया गया है, intelligent operation देखने मिल जाएंगा, और साथी साथ, दोनों refrigerator में आपको temperature control और vegetable tray दोनो जाधा कारगर होती है, जिसके वैसे cooling अच्छी होती है, और insulation का इतना ठिक होना एक अच्छी चीज है, मतलब वो insulation wire खराब नहीं होगी और cooling के अंदर जाधा फरक नहीं पढ़ने वाला, तो गोदरेज का ये एक चीज बहुत बड़ा plus point है, अगर मैं बात करूँ warranty की, तो ग इसाब से यहां पर जो two star वाला model है, वो जाधा value for money बन जाता है, पर capacity कम है, एक चीज धान में रख लेना, वही three star वाला model भी मेरे तरफ से highly recommended रने वाला, क्योंकि capacity पे अच्छी मिल रही है, unit consumption भी बहुत कम है, दोनों के link आपको description के देखते मिल जाएगी, तो बात करते हैं Bosch brand की तरफ से आने वाला refrigerator जो आपको 25-25,000 की range के आसवास मिलता है, तो Bosch की तरफ से एक refrigerator है, जो 25,000 की range में मिलता है, पर ठोड़ा महंगा ही है, मैं बात कर रहा हूँ, Bosch का यहां पर 243 लिटर 3 star model, जो आपको 27,500 रुबेगा मिल रहा है, इसके पर कुछ bank offer लगाओ, तो 25 ज़ादार के आसवास आएगा, नहीं भी आया है, तो Bosch का एक ही refrigerator है, जो यह range मिल रहा था, अगर freezer capacity की बात करो, तो आपको इसके अंदर 49 लिटर की freezer capacity देखने मिल जाएगी, और refrigerator fresh fruit capacity 194 लिटर रही जाएगी, जो मेरे हिसाब से बहुत ज़ादार है, 10-90% एकदम अच्छे स लोग ने apply करा हुआ है, unit power consumption की बात करो, तो 230 unit per year लेता है, जो बहुत ज़ादार है, 3 star model की हिसाब से, अगर मैं shelf और storage option की बात करो, तो आपको 3 adjustable shelf देखने मिल जाएगी, इसको तुम्हें adjust कर सकते हूँ, उपर नीचे अगर आपको कोई सामान बड़ा चोटा हो जाता है height मे तो वो बहुत अच्छा feature लगा, दो bottle की rags एकने मिल जाएगी, एक normal rag दी गई है, vegetable crisper दिया गया है, dairy zone भी देखने मिल जाती है, और freezer में भी आपको एक rag और shelf extra देखने मिल जाती है, वहाँ पर ये भी एक चीज़ यहाँ लगना, extra features के अगर मैं बात करूँ तो इसके अंद power cut के time पे भी अच्छे से करती है, power secure mode दिया गया है, जिसको इन लो power secure switch mode बोलते है, इसके अंदर अगर power cut भी हो जाती है, तो अच्छे जारा time तक आपके सामान को अंदर ये fresh रखता है, वहीं आपको इसके अंदर जो fridge की space है, वो काफी जादा बड़ी बड़ी दी गई है, और एक्दम clean neat सा लगता है, stainless steel design दिया गया है, बहुत ज़दा प्यारा लगा इसका design में को एक चीज़ बहुत अच्छी लगी, अगर बात करूँ noise, एक बहुत कम बड़ा factor लगा, इसके अंदर जो 42 decibel तक ही अवास करता है, बहुत कम, मतलब समझ ही नहीं आता कि अच्छे स So, बात करते हैं, one of your favorite brand LG, जिसके दो model आपको मिल रहे हैं, दोनों model best selling category में आते चाहे, Amazon ले लो, flip card लो, पहला model है, LG का 246 liter का 3 star model और दूसरा है, LG का 242 liter, मतलब ज़्यादा फरक नहीं है, दोनों 3 star model है, और जो इसका 246 liter वाला model है, वो 27,990 मतलब 28,000 रुपेगा मिल रहा है वहीं आपको जो 242 liter वाला model है, वो आपको 26,990 रुपेगा मिल रहा है, जो लबग 20,000 मिल रहा है, कोई भी bank offer और coupon code को consider नहीं करा हुआ है, करोगे, तो आराम से price नीचे आती है, जो freezer की capacity है, वो 58 liter देखने मिल जाती है, 246 liter वाले model के अंदर, वहीं आपको 61 liter देखने मिल ज storage option तो same है दोनों के अंदर, ये तो में को भी समझानी पर दोनों के अंदर exactly same है, shelf type आपको trimless, temper glass दी गई है दोनों के अंदर, वहीं आपको shelf 3 देखने मिल जाएंगी, racks देखने मिल जाएंगी, water storage के लिए और refrigerator में, freezer के अंदर भी आपको एक rack और एक shelf देखने मिल जाएंग और जो इसकी shelf है ना, उसको तुम adjust कर सकते हो, ये में को बहुत बड़ा plus point लगता है, क्योंकि अगर आप कोई सामान बड़ा चोटा हो जाता है, height हिसाब से अगर वह addressable नहीं है, तो फिर उसके लिए problem हो जाती है, दिक्कत हो जाती है, वो एक अच्छी चीज देखने मिल आ साथी साथ इसके अंदर auto smart connect दिया गया है, inverter के साथ आप connect कर सकते हो, बहुत आगर light जाती है, तो smartly converter के साथ connect हो जाता है, और अगर unit consumption की बात करूँ तो दोनों almost same, 232 unit per year consume करता है, मतलब बिजली में भी exactly same consume करते हैं, बात करूँ, दोनों refrigerator stabilizer free है, एक साल की product के ओपर warranty देता है, और 10 साल की compressor के पर warranty देते है, अगर मेरे से पूछो तो इसकी जो capability tube है, ये भी 2.24 inch की thing है, और बहुत अच्छे से तरीके से दिखते है, color option इसके अंदर देखने मिल दाते है, stainless steel design है इसका, और काफी जादा aesthetic look है, तो दोनों refrigerator मेरे तरफ से highly recommended रहेंगे है, and work for buying है, definitely जो best selling categories को दी गई है, मेरे हिसाब से that is correct, you can go for it, link up to description के लिए देखने मिल जाएगे, so दोस्तों बात करते हैं, Panasonic brand की तरफ से आने वाले, जो भी सारे best model है, तो Panasonic की यहाँ पर 4 model है, जो चारो की चारो clip pad पर है, अगर Amazon पर लिया तो confusion हो जाएगा, वो कहसे मैं बताऊं आपको Panasonic का पेला model है, Panasonic का 260 liter फ्री शार model, चारो model फ्री स्टार है, पहले ही बताओ, Panasonic का 237 liter वाला model, Panasonic का 257 liter वाला model और Panasonic का 279 liter वाला model, चारो 3 star model है, अगर मैं बात करू, 260 वाला model तो 27,990, 28,000 परिस का मिल रहा है, 237 लिटर वाला आपको 24,990 मतलब 35,000 रूपे का मिल रहा है Anasonic का 257 लिटर वाला मॉडल आपको 26,990 रूपे का मिल रहा है और वही 79 लिटर वाला मॉडल भी 26,990 रूपे का मिल रहा है आज मैं बात करूँ कि Amazon पे अगर इनको देखोगे ना तो gross capacity और net capacity के साथ जोल किया है, वही पैनास जो flip card है, उसमें सही capacity है, तो सही capacity मैंने mention कर रहा है, इसके लिए मैं यहाँ पर freezer capacity और refrigerator की capacity mention नहीं कर रहा हूँ, पर gross capacity जो मैं को Amazon से मिली, क्योंकि Panasonic नहाँ आपने main page पे लिखा हुआ है, नहीं कहीं mention कर रहा हुआ है, और नहीं उनके सारे specification brochure में मैंने check कर लिए, कहीं लिखावानी है, तो मैं यहाँ पर उनकी gross capacity mention कर दे रहा हूँ, पर बोलूँ आनी, तो उससे confusion नहीं होगा, और unit consumption की बात करूँ, तो आपको जो 37 liter वाला model है, या फिर 260 liter वाला model है, या फिर 257 liter वाला model है, तीनों लगबख same power consume करते है, 132 से 135 unit per year, जो ही बहुत जाया शांदार लगा, वहीं Panasonic का 279 liter वाला model है, वो consume करता है 237 unit per year, जो की capacity के हिसाब से मान के चलिए, चारों refitter में आपको almost same specification मिल जाएंगे, थोड़े गिमी की word उपर नीचे करने ही कोशिच करिए, कोई एक चीज़ उपर नीचे की भाई different model है, end of day सारे same model है, तो अगर बात करूँ तो तीनी के अंदर आपको vegetable की tray देखने मिल जाती है, 30 liter की capacity के साथ बड़ी basket डी गई है, humidity cat control दिया गया है, multiple storage design दिया गया है, functional storage design दिया गया है, adjustable high आपको इसके अंदर shelf देखने मिल जाती है, और चारों refrigerator के अंदर आपको 4 shelf, 3 racks, bottle storage option और साथी साथ 1 tray देखने मिल जाती है, freezer के अंदर आपको एक rack और एक shelf अलग से देखने मिल जाती है, आपको सारे जो racks दी गए है, shelf दीए गए है, वो टकफन ग्लाश से बने वे हैं, साथी साथ आपको बड़े बड़े door pocket देखने मिल जाएंगे, और साथी साथ double twist ice tray देखने मिल जाती है, साथी साथ इसके अंदर 6 stage intelligent inverter compressor यूज़ करा गया है, पैनासोनिक शायद हो सकता है, अच्छा compressor दे रहा हो, बड़ उसका detail एकदम अच्छी तरीकी तो लोग ने मिंचन नहीं करा है, इसलिए मैं इसको यहाँ पर और जादा इसको गिमी की तरगी से में यहाँ पर plus point नहीं बोलूँगा कोई बहुत बड़ा, वहीं चारो referator पे आपको एक साल की परड़क के उपर warranty मिल जाती है, अगर मेर से पूछो कि इसमें सबसे value for money referator कौन सा है, तो वो मेरे को लगा 279 लीटर वाला referator तो 34 वाला model है, अगर ज़्यादा capacity के तरफ जाना है, और अगर आपको थोड़ा कम capacity के तरफ जाना है, तो मैं बोलूँगा कि Panasonic का 237 लीटर भी एक अच्छा option रणे वाला है, मैं चारो की link description के नहीं दे दी है, definitely अच्छे referator तो है ही सारे-सारे, बट वही price का उपर नीचे वाला game है, आफर मिल रही है तो ले सकते हो, वरना और भी option में आगे बताने वाला हूं comparison के साथ, चारो की link description के नहीं दे दिखने मिल देगी, अब बात करते हैं, मेरे जो favorite brands है, जिसके maker referator सबसे अच्छे लगे, इसके लिए उनलोगों सबसे लाश में यहाँ पर include करा है, और जो एक एक करके यहाँ पर mention करता हूँ, तो पहला है Samsung brand की तरफ से आने वाले दो model है, एक 3 star है, एक 2 star है, Samsung के दो model बिख रहे हैं, Samsung का 236 liter का 3 star model है, और Samsung का 236 liter 2 star model, मतलब exactly same है, but star rating का फरक है, जो 3 star वाला model है, 24,990 मतलब 25,000 रुपी का मिल रहा है, 2 star वाला model 30,000, 190 मतलब 25,000 रुपी का मिल रहा है, इसके उपर मैंने coupon codes देखे हैं, तो definitely अगर coupon codes है, तो लगाओ क्योंकि और सस्के मिल रहे हैं, वहीं अगर मैं बात कुरूँ, freezer की गई, तो दोनों में आपको 53 liter की freezer capacity देखने मिल दाएगी, वहीं आपको refrigerator fresh tribute capacity दोनों के अंदर 183 liter की देखने मिल दाएगी, जो कि बहुत जाए शानदार है, unit power consumption में जो 3 star वाला model है, वो 229 unit per year लेता है, व fresh room compartment भी देखने मिल जाता है, जहां पर आप dairy product अगरा सब रख सकते हो, और बहुत कम noise करते है ये refrigerator, और साथी साथ इसके अंदर जो shelf दिये गए है, वो दोनों के अंदर adjustable shelf दिये गए है, मतलब जिसको तुम adjust कर सकते हो, मतलब अगर अपने को सामन थोड़ा बड़ा चोटा ह जाता है, शेल्फ के अंदर रखने के लिए, तो ये एक बहुत बड़ा press point लगा मिरको ये दोनों refrigerator के अंदर, दोनों के अंदर same है, unit के अलावा सारा same है दोनों refrigerator के अंदर, और मैं बात करूँ warranty की, तो यहां पर भी Samsung एक ऐसी चीज़ देता है जो बाकी कोई brand नहीं देता, एक साल की product के अपर warranty दे ही रहा है, और 20 साल की compressor के अपर warranty दे रहा है Samsung, जो की कोई भी brand नहीं दे रहा है, जो की मेरे इसाफ से बहुत बड़ा plus point है, और एक लिए दोस्तों मैं बोलना भूल गया है, दोनों refrigerator इंवर्टर compatible भी है, और stabilizer free भी है, मेरे इसाफ से दोनों highly recommended रहे दोनों की link पर इने description के दे दाल दिए, तो दोस्तों आप बात करते हैं, last में higher brand की दरफ से आने वाले दो model, जो मेरे को लगता है design wise और feature wise बहुत जादा अच्छे referators है, तो higher के एक ही model है, जिसको मतलब star rating में फरक है, higher का 240 liter का 3 star model और 240 liter का 2 star model, जो 3 star वाला model है, वो 24,480 उपन कोड है, ये referators के उपर और साथी साथ bank offer भी है, तो जरूर से check out करना, पर मैंने यहाँ पर direct जो price में मिल रहा है, वो price mention करा है, फ्रेजर की capacity दोनों के अंदर सेम देखने मिल जाती है, 57 liter की और साथी साथ अगर referator fresh food capacity बोलो, तो 183 liter की दोनों के अंदर सेम देखने मिल इसके storage options आद है, आपको साथी साथ, दो rags देखने मिल जाएंगे, जहां पर आप बड़ी-बड़ी bottle stores कर सकते हैं, चार shelf देखने मिल जाते हैं, दोनों के अंदर साथी साथ, इसके अंदर जो ना fresh food chill zone देते हैं, जो मतलब dairy zone बोलके बेचते हैं, बाकि सारे brands, वो इसके अं convertible है, आप freezer को freeze बना सकते हो, और freezer को freeze बना सकते हो, और दोनों को refrigerator बना सकते हो, इस तरीके से आप दोनों को अच्छे में use कर सकते हो, सारे जो इसके अंदर trays और rags दिये गए हैं, वो टफन glass shelf से बने वे हैं, और साथी साथ anti-bacterial gasket डिया गया है, मतलब वो जो germs bacteria होते हैं, वो सारे नहीं होते हैं, एकदम अच्छे तरीकी से काम करते हैं, वो सारे refrigerator देते ही हैं, बट इन लोग ने mention कर रहा हुआ है, तो मैं इसको mention कर दे रहा हूँ है, हायर आपको product के ओपर एक साल के warranty देता है, और दस साल की compressor के ओपर warranty देता है, मेरे इसाफ से worth for buying है, दोनों refrigerator आ आपके हिसाब से, आपके price के हिसाब से, आप कितना use करते हो, बट अगर मैं बोलूँगा कि एक से दो अजार उपे का ही फरक पड़ रहा है, तो त्री स्टार वाले model की तरफ ही जाना चाहिए, हम लोगों कोई भी refrigerator के, अगर एक से दो साल के लिए ने ले रहे हैं, कम से हम पांच से दस साल के लिए तो minimum ले रहे हैं, क्योंकि दस साल के लिए तो कमरे सार के बुरो वाइंटी मिलती है, तो उस इसाब से आप सोचिए हो, त्री स्टार वाले model की तरफ ही मेरे तरफ से highly recommended रहेंगे, तो जो भी सारे model से मैंने बता है, उसमें त्री स्टार model की तरफ ह जरूर से प्रेस कर दीजेगा, मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाते रहता हूँ, तो दोस्तों और comment box open है, अगर आपको कोई भी feedback question है, या फिर कोई model अभी भी छोट गया है, जिसको आपको बताना है कि भाई, इसको क्या compare करना है और लेने लाइक है या नहीं, तो पूछ के लिए stay healthy, stay safe